Hi guys, welcome back in Uandi Automobiles. मैं हूं आपका host Alok Singh. Friends, finally जैसा कि हमें जानकारी मिली है, Hyundai कुछ ही महीनों के अंदर लॉन्च करने वाला है ऑल न्यू Hyundai i20 को भारतीय मार्केट के अंदर। इस बात को हम लोग और पुख्ता मान सकते हैं because कुछ दिनों पहले ही कार एंड बाइक, जो कि हमारी ही तरह एक और ऑटो ब्लॉगर है, उनका इंटरव्यू हुआ था Hyundai के सीनियर मैनेजमेंट के साथ एंड जो आउटकम निकला उसके हिसाब से Hyundai वाले किसी मूड में नहीं है Hyundai i20 को और डिले करने में। तरुण गर्ग जो कि डायरेक्टर हैं Hyundai में सेल्स एंड मार्केटिंग के एंड सर्विसेज के Hyundai India के अंदर, उन्होंने कंफर्म किया है। ऑफिशियली उन्होंने लॉन्च डेट नहीं बताई, बट उन्होंने कंफर्म किया है कि Hyundai अपने टाइम के साथ सही काम कर रहा है एंड आगे आने वाली गाड़ियों के लॉन्च में कोई डिले नहीं होने वाला है। तो अगर हम Hyundai के सीनियर मैनेजमेंट की बातों को माने तो मान के चल सकते हैं कि ये गाड़ी आपको कुछ दिनों के अंदर यानी कि एक डेढ़ महीने के अंदर भारतीय मार्केट में देखना स्टार्ट हो जाएगी। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, यह है आपका European model Hyundai i20 2020 का। इस साल इस मॉडल को लॉन्च किया गया था एंड आपको मैं पिक्चर्स भी दिखा देता हूँ जर्मन मॉडल के। तो आप अगर पाओ देखोगे तो आप नोटिस करोगे कि ये गाड़ी लुक एंड अपीयरेंस वाइज एकदम डिफरेंट बनाई गई है एंड इतना कंफर्म है कि वंस आफ्टर लॉन्च सेम ही मॉडल आपको भारतीय मार्केट में देखने वाला है, आ, मिल, मिल जाएगा देखने के लिए। इसके अंदर मेजरमेंट वाइज हल्के फुल्के चेंजेस किए गए हैं because Bharat में अगर आप सब 4 मीटर के अंदर कोई गाड़ी लेते हो तो आपको टैक्स बेनिफिट्स कुछ ज़्यादा मिलते हैं कंपेयर टू उन गाड़ियों के जो कि 4 मीटर के आपके ऊपर साइज़ की होती हैं। तो जो इंटरनेशनल स्पेक मॉडल है वो आपका थोड़ा सा लंबा चौड़ा ज़्यादा बनाया गया है। आपको मॉडल सेम मिलेगा भारतीय मार्केट के अंदर, बट हल्का सा इसका मेजरमेंट जो है वो कम कर दिया जाएगा। इसके अलावा गाड़ी में प्लेंटी ऑफ फीचर्स दिए गए हैं। अगर मैं कैबिन की बात करूं तो इनसाइड the cabin आपको 10 इंच का, मोर देन 10.5 इंच का इसे मिल जाएगा इंफोटेनमेंट स्क्रीन। साथ में जो आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी आपको 10.5 इंच का मिलने वाला है। यानी कि गाड़ी काफ़ी हद तक जो आपकी Hyundai Sonata है नया मॉडल उससे इंस्पायर्ड है। पहली बार आपको इस छोटे सेगमेंट हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी के अंदर दो तरह की चीज़ें मिल जाएंगी। एक आपको 10.5 इंच का मिलेगा इंफोटेनमेंट, साथ में 10.5 इंच का ही आपको मिलेगा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लुक देता है फ्रॉम इनसाइड। इसके अलावा आपको मिल जाएगा साउंड मोड लैंप। अगर हम इंटरनेशनल, इंटरनेशनल मॉडल से कंपेयर करें i20 के जो भी चल रहा है मार्केट में, तो हम पाएंगे कि उसमें आपको मिलते हैं बोस के स्पीकर, जो कि साउंड एंथुसियास्ट को काफ़ी आकर्षित करने वाले हैं। तो फिंगर क्रॉस हम मान के चल सकते हैं, अगर भारतीय मॉडल ये यहाँ पे लॉन्च करते हैं तो हमको यहाँ पे भी बोस के ऑडियो सिस्टम एंड स्पीकर्स वगैरह ही मिल जाएं। इसके अलावा एक और नोटिसेबल चीज़ है कि आपका जो यूरोपियन मॉडल है Hyundai i20 का, जो इस साल लॉन्च किया गया, उसमें आपको मिलते हैं 17 इंच के एलॉय व्हील्स, जबकि भारतीय मार्केट में वंस आफ्टर लॉन्च 17 इंच के एलॉय व्हील्स नहीं मिलने वाले। यहाँ पे आपको मिलेंगे 16 इंच के एलॉय व्हील्स। थोड़ा सा प्राइस को बढ़ा दिया गया है, यानी कि अभी आपका जो मॉडल चल रहा है भारतीय मार्केट में Hyundai i20 का, उसमें आपको 10 से 15 हज़ार रुपये का हाइक देखने को मिलेगा। अगर मैं इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करूं तो हम मान के चल रहे हैं कि भारतीय मार्केट में आपको नई Hyundai i20 2020 के अंदर मिलेंगे तीन इंजन स्पेसिफिकेशन। 1.2 MPI engine मिलेगा जो कि रहेगा आपका 1197 सीसी का। दूसरा रहेगा आपका 1.0 टी GDI engine जो कि रहेगा आपका 998 सीसी का। इसके अलावा तीसरा इंजन आपको मिलेगा 1.5 U2 CRDI जो कि रहेगा आपका 1493 सीसी का। तो अगर मैं 1197 सीसी इंजन की बात करूं तो ये रहेगा आपका 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो कि जनरेट करता है आपका 83 PS की पावर 6000 RPM के साथ। वहीं पे अगर मैं बात करूं 1.0 T GDI engine की तो ये रहेगा आपका turbocharge GDI 3 engine 3 cylinder के साथ 998 सीसी का इंजन है, आपको जनरेट करके देता है 100 PS की पावर एट 6000 RPM के साथ जो आपका टॉर्क रहेगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तीसरे इंजन ऑप्शन की जो कि रहेगा आपका 1.5 U2 CRDI engine, ये रहेगा आपका turbocharge CDI 4 cylinder diesel engine, ये आपको जनरेट करके देता है 100 PS की पावर एट 4000 RPM। मैं पर्सनली बात करूं तो मेरे को जो पसंद आया वो है आपका 998 सीसी का turbocharge GDI 3 cylinder engine 1.0 litre वाला, because ये थोड़ा सा डिफरेंट है, अभी तक आ नहीं रहा था एंड ये मिलेगा तो मुझे लगता है कि हाँ अपने को एवरेज भी अच्छी मिलने वाली है एंड गाड़ी आपकी एकदम परफेक्ट रहेगी। इसके अलावा गाड़ी में प्लेंटी ऑफ फीचर्स दिए गए हैं, जैसे आपको मैंने बताया अगर आप इसको कंपेयर करोगे अपने एग्जिस्टिंग मॉडल से Hyundai i20 के, तो आप पाओगे कि लुक एंड अपीयरेंस वाइज एकदम डिफरेंट ही बना दिया है Hyundai ने इसको। वैसे बना भी देना चाहिए था because 2014 ऑनवर्ड अभी तक इन्होंने कुछ खास चेंजेस गाड़ी में किए नहीं थे। अब आपको मिल जाएंगे इसके अंदर day time running light front headlights के साथ में, जो कि एकदम डिफरेंट लुकिंग है कंपेयर टू आपके एग्जिस्टिंग मॉडल। इसके अलावा हनीकॉम्ब पैटर्न के साथ आपको मिलेंगी इसमें फ्रंट ग्रिल्स। रियर साइड में आपको मिल जाएगा जी शेप का LED tail lamp and machine cut dual tone alloy wheels आपको मिलने वाले हैं। राउंड शेप के आपके रहेंगे फॉग लैम्प्स, ऑल्दो ओवरऑल जो शेप है आपके फॉग लैम्प का वो रहेगा आपका ट्रायंगुलर शेप का, बट फॉग लैम्प उसमें फिक्स किए गए हैं राउंड शेप के। इसके अलावा गाड़ी में आ, अगर मैं इंटरनेशनल मॉडल की बात करूं तो वहाँ पे आपको टॉप स्पेक मॉडल के अंदर मिलता है सनरूफ भी। अब ये देखने वाली बात है कि इंडियन मॉडल के अंदर ये आपको सनरूफ देते हैं कि नहीं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं गाड़ी के कंपटीशन की तो यहाँ पे आपकी जो Hyundai i20 है ये कॉम्पीट करती है आपके Volkswagen Polo के साथ, टाटा अल्ट्रोज़ के साथ, मारुति सुजुकी बलेनो के साथ, होंडा जैज़ के साथ। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं होंडा जैज़ का भी एक नया मॉडल आने वाला है। इसके अलावा ये कॉम्पीट करती है आपके टोयोटा ग्लेंजा के साथ। सो, अगर आपका कुछ अभी प्रीमियम लेवल हैचबैक लेने का मन था, अभी तक आपने गाड़ी नहीं ली, तो मुझे ऐसा लगता है आपको एक डेढ़ महीने और वेट करना चाहिए, because सितंबर तक काफ़ी कुछ क्लियर हो चुका होगा। एंड ऑलरेडी सी नोटिसेबल चीज़ ये है कि इस गाड़ी को पहले Hyundai वाले लॉन्च करने वाले थे भारतीय मार्केट में जून मंथ में, बस because of ये जो आपका Covid-19 लेड लॉकडाउन हुआ उसकी वजह से इनको अपना लॉन्च डिले करना पड़ा। तो अभी जैसा कि करंट बाइक जो ऑटो ब्लॉगर है इनकी बात हुई है Hyundai के मैनेजमेंट से, इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बोला कि वो फ्यूचर में जो कमिंग कार्स हैं उनके लॉन्च को डिले नहीं करने वाले।
तो मैक्सिमम ऑटो ब्लॉगर्स हम जैसे लोग हम मान के चल रहे हैं कि ये गाड़ी आपको सितंबर मंथ में भारतीय मार्केट में देखने को मिल जाएगी। तो आप डेढ़ महीने और वेट कर सकते हो इस गाड़ी को देखने के लिए। प्राइस में कुछ खास चेंजेस नहीं किए गए, आपके एग्जिस्टिंग मॉडल के कंपेयर में केवल दस से पंद्रह हज़ार रुपये रेट आपका बढ़ा दिया गया है। तीन आपको इंजन ऑप्शन इसके अंदर मिल जाएंगे। And look and appearance wise गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टियर लग रही है। आपको मैंने रियल लाइफ इमेजेस भी दिखाए एंड जो इसमें ऑफिशियल वीडियो था वो भी शो किया इसका, तो आप इसका वेट कर सकते हो। मैं था आपका होस्ट Alok Singh. वो सारे व्यूवर्स एंड फ्रेंड्स जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, याद से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको अपनी विंडो पे जो आपका सब्सक्राइब का बटन आ रहा है राइट साइड में, इसको प्रेस करना है। एंड हाँ, बेल आइकन पे टिक करना मत भूलिए, बिकॉज आपने अगर टिक नहीं किया तो आपको आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर आप रीडिंग के शौकीन हैं तो आप हमारे ब्लॉग चैनल पे जाकर के हमारे कार ब्लॉग्स को भी पढ़ सकते हैं। सब्सक्राइब करके आप आगे आने वाले ऑटो ब्लॉग्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं हमारे मेल नोटिफिकेशंस के द्वारा। हमारे कार ब्लॉग चैनल का एड्रेस रहेगा www.uandiautomobiles.com। अपना ध्यान रखिए। Thanks for watching, stay safe, take care, bye bye.